जब एक बच्चे का जन्म होता है तो एक पर्टिकुलर अल्फ़ाबेट पे उसका नाम रखने के लिए बोला जाता है। नक्षत्रों के आधार पे वो अल्फ़ाबेट्स होते हैं। ऐसा क्यों है, इसका क्या महत्व है और ये कैसे काम करता है, आज इसका विश्लेषण करेंगे। सबसे पहले इसका महत्व क्या है। कश्मीरी शैविज्म का एक अद्भुत ग्रंथ है जिसको spandkarika बोला जाता है, यानी मोशनलेस मोशन और वाइब्रेशन लेस वाइब्रेशन, यानी ये सारी सृष्टि वाइब्रेशन से बनी है spandkarika के तहत, स्पंदन जिसको बोला गया है। और जब वाइब्रेशन होगी तो साउंड क्रिएट होगी। सबसे पहले जो साउंड क्रिएट हुई वो थी ओम की साउंड, यानी हर चीज़ परा और अपरा, भगवत गीता के तहत सजीव और निर्जीव चीज़, हर चीज़ स्पंदन के तहत काम कर रही है, यानी सबके अंदर मोशन है। एक निर्जीव चीज़, ये चेयर जिसके ऊपर मैं बैठा हूँ अभी, इसके अंदर भी एटम है, इसके अंदर भी इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, क्वार्क्स है। अगर फर्दर इसको डाइसेक्ट करेंगे तो ये साइंस ने अभी जाना है और वासुगुप्त जी ने इसे 8वीं शताब्दी में ही बता दिया था। साइंस अब ये बोलती है कि 18वें हफ्ते में शिशु जब माँ के गर्भ में होता है तो वो हार्ट बीट को रिस्पॉन्स देना शुरू कर देता है। 27वें हफ्ते में उसे बॉडी की और भी साउंड्स आनी शुरू हो जाते हैं और 40-42 हफ्ते के बाद में वो बाहर की साउंड भी सुनना शुरू कर देता है। न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग ये बोलती है कि एक बच्चा जब पैदा होता है तो फियर ऑफ फॉलिंग और साउंड के लिए वह हमेशा तैयार रहता है, उसको साउंड के बारे में पता रहता है, तभी कुछ साउंड होते ही एकदम वो भौचक्का होके उठ जाता है। तो जब एक बच्चे का जन्म हुआ किसी पर्टिकुलर नक्षत्र के तहत, तो हमें उसी नक्षत्र की साउंड के आधार पे बच्चे का नाम रखना चाहिए। हर नक्षत्र की अपनी एक अलग साउंड है, जैसे Ashwini Nakshatra की चू चा Che La है, वैसे ही आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, आप आर्द्रा नक्षत्र की कु घा झा है, अश्लेषा की दे दू दे दो है, वैसे ही हमें बच्चों के नाम रखने चाहिए। इससे फ़ायदा क्या होगा, जब आप अपनी वाइब्रेशंस को, साउंड को, नेचर की वाइब्रेशन साउंड के साथ मैच करते हैं तो नेचर भी आपके सपोर्ट में एफर्टलेसली मदद करती है। यही law of attraction है, यही लॉ ऑफ सिंक्रोनोसिटी है। ये तब होगा जब आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ पता है, और जिनको नहीं पता है उन्होंने अपना नाम रख लिया है तो आप देखेंगे वो उसी वाइब्रेशंस के तहत वाइब्रेट करना शुरू कर देते हैं नेचर के साथ में। जैसे मैं से किसी ने नाम रखा है तो वो सिंह राशि में है, स से रखा है तो कुंभ राशि में है, च से रखा है तो वो Ashwini Nakshatra के तहत मेष राशि में आया।
तो ये उनके लिए हुआ। इम्पोर्टेंट क्या है, अगर आपको ज्ञात है आपकी जन्म तिथि, time of birth, place of birth, तो आप नक्षत्र के आधार पर रखिए, वो ज़्यादा प्रिसाइज है, ज़्यादा एक्यूरेटली काम करेगा। अगर नहीं पता है तो आप किसी भी नाम के साथ में वाइब्रेट करना शुरू कर देंगे नेचर के साथ में। उसके अलावा अगर इन चीज़ों में आपका बिलीव नहीं है तो दोस्तों आपके अंदर ग्रिट होनी चाहिए, आपके अंदर विल पावर होनी चाहिए, कॉन्फिडेंस होनी चाहिए, एडवर्सिटी में मजबूती के साथ खड़ा रहने की हिम्मत होनी चाहिए, पीछे ना हटने का साहस होना चाहिए। तो आप किसी भी परिस्थिति में, किसी भी कंडीशन में जीत जाएंगे, ऐसा नेचर ही बोलती है। नमस्कार।